रात का समय था जंगल में घना अंधेरा चाया हुआ था उस रात के घने अंधेरे में एक अकेला पक्षी उड़ रहा था अंधेरा घना हो गया है मैं आगे नहीं जाऊंगा इसी के घर में रुख जाता हूं वो रहा घर उन्हीं से मदत मांगता हूं ऐसे वो पक्षी पास के ही दरवाजी को खट-खटाता है वो घर का वोका था कौन? कौन इतनी रात को आया होगा? पूरी नेंद बगार दी मेरी चलो गोरी, दोनों दरवाजा खोलते हैं कहीं कोई चोर हुआ तो सही बोलते हो अगर कोई बदमास हुआ, मैं ये डंडा भी ले लेती हूँ फिर वो दोनों पती पतनी दरवाजा खोलते हैं किर्प्या मेरी मदद करो, मैं रहगीर पक्षी हूँ आज की रात आपके घर में ठहर सकता हूँ क्यों? तुमारा कोई घर नहीं, अपने घर में जाओ मेरा जंगल दूर है, और बीच में चीलो का अड़ा भी पड़ता है अगर मैं इस समय जाओगा, तो वो मुझे मार देंगे मैं तुम जैसो को अच्छे से जानती हूँ घर में घुसने के बाद फ्री का भोजन भी खाओगे भागो भागो यहां से, हमारे घर में फाल्तू के पक्षियों के लिए कोई जगा नहीं भागो यहां से, ऐसे बोलके गोरी कवी घर का दर्वाजा बंद कर लेती है दूसरे चड़िया का घर था, वो रहागीर पक्षी चड़िया के घर पर दस्तक देता है किर्पया मेरी मदद करो, आज रात मुझे अपने घर में आश्रा दे दो, मैं सुबा को चला जाऊंगा भाई जी, आप मेरे घर में रात बिता सकते हो, आप अंदर आ जाएं आपका बहुत बहुत सुक्रिया, जो मुझे अपने घर में जगा दी, मैं सुबा होते ही निकल जाऊंगा, सहर से लोटने में देर हो गई भाई जी, आपको भूख लगी होगी, ये दाना मेरे पास बचा है, आप ये खा लें फिर वो अंजान पक्षी दाना खा कर सो जाता है, सुबा हो जाती है, वो अंजान पक्षी जाते जाते चुडिया को अपने थेले से कुछ निकाल कर देता है चुडिया बहन, ये केले का बीज है, इसे अपने आंगन में बोदेना, बहुत जल्दी केले लग जाएंगे ऐसे बोल कर वो पक्षी वहां से चला जाता है चिडिया उसी समय केले का बीज अपने आंगन में बो देती है हाँ बीज तो सही से बो दिया अब मैं दाना लेने जाती हूँ फिर चिडिया भोजन की तलास में चली जाती है कालू कवा अपने घर के बाहे राता है तो वो चोक जाता है वो चलाते हुए अपनी पतनी को बलाता है गोरी ओ गोरी जल्दी आओ गजब हो गया चिडिया के आंगन में गजब हो गया क्यों क्यों गला फाड रहे हो ऐसा भी क्या देख लिया चिडिया के आंगन में वो देखो चिडिया के घर में कितना बड़ा केले का पेड लगा है मुकालू सही कहा हम कोई सपना तो नहीं देख रहे पेड केलों से लदा पड़ा है मगर इतनी जल्दी कैसे कल तो सूखा पता तक नहीं था अचानक ये केले का पेड़ कहां से आ गया आओ गोरी पेड़ के पास चले ये कोई सपना नहीं जादू है जो चड़िया के पास है ऐसे चोकते हुए दोनों कवे पेड़ के पास चले जाते हैं वो एक एक केला तोड़ कर खा लेते हैं ये केले तो बहुत मीठे हैं और स्वादिष्ट भी कालू मेरे हिसाब से तो चड़िया अभी तक इस पेड़ के बारे में कुछ नहीं जानती अगर जानती तो सुबा सुबा ही भोजन की खोज को न जाती ठीक कहा बिल्कुल ठीक कहा गोरी ये केले का पेड़ भमारा है चड़िया को एक भी केला नहीं देंगे मेरे दमाग में एक आइडिया है चलो हम जल्दी से चड़िया के लोटने से पहले अपने घरों को बदल देते हैं ऐसे वो दोनों कवे चड़िया का घर अपने घर से बदल देते हैं। कुछ देर बाद चड़िया दाना लेकर आ जाती है। वो केले के पेड़ को देखकर बहुत खुस होती है। अरे ये तो चमतकार हो गया। सबाही तो मैंने केले का बीज बोया था। और देखो कितनी जल्दी केले भी लग गए। ये जरूर जादूई बीज था। फिर चड़िया एक केला तोड़ती है और अपने घर में चली जाती है। कालू गोरी तुम दोनों मेरे घर में क्या कर रहे हो। चड़िया ये घर तुमारा कब से हो गया। दिमाग तो ठीक है। फिर चड़िया अपने घर को पहचानती है। वो हिचके चाते हुए बोलती है। हाँ मेरा घर तो वो रहा। ये मेरा घर नहीं है। मुझे माफ करना। कोई बात नहीं चड़िया भेन। ऐसा कभी कभी हो जाता है। अब जाके अपने घर में आराम करो। सारा दिन यहां वहां भोजन की तलास में जर रहती हो। रुको गोरी, माना कि मेरा घर उस पेड़ पर है। लेकिन मैंने सुबाही अपने आंगन में केले का पेड़ लगाया था। और वो पेड़ तो यही है। हाँ तो अपने घर के आंगन में जाके देखो केले का पेड़, ये आंगन तो हमारा है और ये केले का पेड़ भी। छोटी चुडिया, अब यहां से जाती हो, या मैं हल्ला गुल्ला कर दूँ। जंगल के सपक्षियों को पता है, ये तूटा फूटा घर हमारा ही है, और तुम इसे भी अपना बनाना चाहती हो। ये हो ही नहीं सकता, सब तुमारी चाल है, मेरा केले का पेड़ हतियाने की। ऐसे रोती हुई चुडिया अपने घर में चली जाती है, वो बार बार उस केले के पेड़ को देख रही थी, मगर कवों से लड़ाई भी नहीं कर सकती थी, उसको अच्छे से पता था, वो बुरे कवे उसे मार लगा देंगे, ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं, फिर वो वही पक्षी चुडिया के घर आता है, आरे आप तो वही हो, जो मुझे केले का बीज दे कर गई थे, हाँ मैं वही हूँ, मगर वो केले का पेड़ तो कहीं नहीं देख रहा, वो कोई ऐसा बैसा बीज नहीं था, जादू ही केले का बीज था, फिर चुडिया उस पेड़ के बारे में सब कुछ उस पक्षी को बता देती है ये कवे तो बड़े चातर हैं मुझे इनको अच्छा सबक सिखाना होगा हाँ भाई जी ये कवे बहुत बुरे हैं जंगल के किसी भी पक्षी को एक केला तक नहीं खाने देते आप इनको सबक दें चुडिया भेन इस बार आप ये बीज अपने आगन में बोदो उनको वो को अपने आप ही सजा मिल जाएगी फिर दोबारा से बीज दे कर वो पक्षी वहां से चला जाता है चुडिया बीज को बोदेती है कुछ घंटों बाद वहां पर अनार चीकू और आम के पेड़ लग जाते हैं कालू वो देख च पक्षियों को पता है हमारे पास केले का पेड़ है कालू इस बार हम घर नहीं बदलेंगे मैं तो कहती हूं चडिया को ही मार देते हैं उसके घर को आग लगा देंगे वो घर के अंदर ही जलके मर जाएगी और फिर तीनों पेड़ हमारे होंगे ऐसे वो बुरे कवे तो चिंगारी जलाते हैं वो पेड़ तेज हवा से उनकी चिंगारी भुजा देता है वो आग को बढ़ने नहीं देता गोरी हवा बहुत जादा है किसी चीज से हवा को रोको तभी तो मैं चिंगारी लगा पाऊंगा गोरी अपने पंखों को फैला के हवा को रोकती है तभी ए गोरी कवी की आग बुझाते हुए कालू के पंक भी जल जाते हैं गोरी कवी की तो मौत हो जाती है तो प्यारे दोस्तों इस कहानी से हमें सीख मिलती है करभला तो हो बला और जो भी दूसरों का बुरा सोचता है उसका खुद का ही बुरा होता है प्लीज वीडियो को लाइक क गरें आपका धन्यवाद रानो चड़िया एक गरीब चड़िया थी उसके सारे पड़ोसी लगभग उससे कहीं जैदा मीर थे उनमें से कुछ तो बहुत अच्छे पक्षी थे और कुछ बुरे लेकिन उनमें सबसे बुरा कवो का परिवार था कालू जी ये गरीब चड़ि आपको उस चड़िया से इतना लगाब क्यूं है जबकि मेरे साथ साथ बाकी पड़ोसियों को वीब बुरी लगती है गोरी क्योंकि तुम सब सिर्फ चड़िया के गरीबी को देखते हो उसका दिल नहीं देखते कितना मासूम और नेक है अपने हाथ तक की रोटी दे देती है भिकारियों को और तुम अमीर अपने आलस के मारे दर्वाजा तक नहीं खोलती तुमसे तो बाते कर नहीं बेकार है मैं जा रही हूं बजार अपने अमीर पड़ोसियों के लिए गजक और मुफली लेने मकर सक्रांती के त्युहार पर सब को बाटूंगी ऐसे बोलकर गोरी कवी बाजार चली जाती है कालू कवा भी अपने दोस्त के घर चला जाता है ममा आपने वादा किया था मकर सक्रांती पे मुझे नया बैग और कपड़े ला कर दोगी आप कुछ भूली तो नहीं हो नहीं गुडिया भूली तो में कुछ नहीं आपके लिए पैसे नहीं ममा चिडिया गुडिया को गले से लगा लेती है वो अपनी बेटी को नया बैग और कपड़े दिलाना चाहती थी मगर उसके पास थोड़े भी पैसे नहीं जमा हो पाते मैं कालू अंकल के घर जा रही हूं थोड़ी देर में वापस आ जाऊंगी आप घर पर ही रहना ऐसे बोलकर रानो चिडिया कालू कवे के घर चली जाती है वो थोड़े पैसे उधार कवों से लेना चाहती थी उसी समय गोरी भी धेर सारी खरिदारी करके घर आती है गरीब चिडिया तुम अब क्या मांगने आई हो गोरी बहन मुझे अपनी गुडिया को बैग और नए कपड दिलवाने हैं बस थोड़े पैसे उधार लेने आई हूं रानो पैसे तो मैं तुझे नहीं दे सकती लेकिन तेरे लायक में एक काम बता सकती हूं जल्दी बताएं गोरी बहन मेरे लायक क्या काम है मैं जरूर करूंगी रानो तो बड़े बड़े घरों में भीक मांगना मा हो जाएंगे और तो जंगल की सबसे अमीर पक्षी बन जाएगी पर हाँ ये महुला छोड़ देना बिखारियों का अलग ही ठकाना होता है गोरी की ऐसी बाते सुनकर रानो की आखों में आसुआ जाते हैं गोरी भेन मैं तो आपसे उधार मांगने आई थी जिसे में समय क रहते चुका देती मैं भीक मांगने की सलह लेने नहीं आई अपनी बच्ची का गुजारा में कर सकती हूं ऐसे बॉल कर रानो चुडिया वहां से चली जाती है कालू कवा सारी बाते सुन रहा था मगर वो चाहकर भी रानो की मदद नहीं कर पाता कब उतर भीया मुझे 500 पे दे देते हैं जल्दी ही लोटा देगी कबूतर जी आप पागल होगे हो जो इस गरीब को पैसे देना चाहते हो देखो पैसे उसे दिये जाते हैं जिससे हमें काम पड़े ऐसे कबूतर भी चिडिया को मना कर देता है चिडिया उदासमन से अपने घहर आती है गुडिया मुझे माफ कर दो अब से मैं किसी से भी उधार नहीं मागूंगी लेकिन आप चिंता ना करना जिस दिन मम्मा को काम मिलेगा मैं उसी दिनाथ के कपड़े और बैग ले कराऊंगी लूसी बहन मकर सकरांतरी के डेहर साजी सब काम नाए बच्चों के लिए गज़क और मुफली लाई हूँ गोरी मैं इस बार सभी बच्चों के लिए चाकलेट लाई हूँ मुफली खाखा के बच्चे बोर होगे होगे कुछ अलग भी तो खिलाना चाहिए चलो तो लूसी अखटे चलते हैं मकर सक्रांतरी के सभी पक्षियों को मुबारक बाद देते हैं ऐसे बाते कर वो साथ साथ चली जाती हैं वो अमीर पक्षियों के घर घर जाती हैं और सभी को मुमफली और चोकलेट बाट रही थी दूर बैठी गुडिया सब देख रही थी ममा, ये अमीर पक्षी कैसे हैं? देखो, अपने जैसे अमीर घरों में मिठाईयां और मुम्फली बांट रहे हैं, जिन्हे जरूरत भी नहीं, और हमारे जैसे गरीब घरों में कुछ नहीं देते, इन्हें नहीं पता ये मिठाई लेकर हमें कितनी खुसी मिलेगी? गुडिया बेटा आपको तो बहुत समझ है इन्हें आपके जितनी समझ नहीं है भाई साब मुझे वो बैग और लाल वाली फ्राक दे दो ये लेकवे भीया आपके हजार रुपे हुए वो दुकानदार कालू से ऐसे बोलता है तभी मिठ्ठू कबूतर भी वहां आ जाते हैं अरे भाई भाई जल्दी से मुझे वो बैग और पीली वाली फ्राक दे दे जल्दी फिर दुकानदार उसे वही कपड़े दे देता है और तभी मिठ्ठू बोलता है मुझे एक बैग और हरी वाली फ्राक दे दो थोड़ा जल्दी करो वो सब एक दूसरे को देखते हैं और समझ जाते हैं आप दोनों ये लानो चड़िया की बेटी के लिए लेकर जा रहे हो ना हाँ कालू और तुम भी अरे हम तीनों एक जैसे ही कपड़े लेकर जाएंगे गुडिया के लिए तुम दोनों कुछ आर खरी दो वैसे आप दोनों को देख कर मुझे बड़ी खुसी हुई अब सायद वो गरीब बच्ची बहुत खुस होगी उसके ममा बेचारी कैसे सबसे उधार मांग रही थी मिठू कबूतर कालू कवे की बात को बखू भी समझ जाते हैं कालू गुडिया के लिए जूते और बैग लेता है मिठू कॉफी किताबे लेता है और कबूतर मिठाईया लेता है वो सारा सामन गुडिया के दरवाजे पर रख देते हैं और उसमें पर्शी भी डालते हैं छोटी सी भेट प्यारी गुडिया के नाम आपके सुबचिंतक पड़ोसी देखें ममा कितने सारे तौफे हमारे पड़ोसियों ने दिये हैं गुडिया तो इतने सारे तौफे देकर बहुत खुस होती है रानों को भी हिम्मत मिलती है कि कोई तो है जो उसे अपना पड़ोसी समझता है और उसकी मदद भी की ममा ये नई फराक मुझे पे कितनी अच्छे लग रही है और देखो नया बैग मिठाईया जूते और इस वाले बॉक्स में तो कॉपी किताबे हैं हाँ मेरी बच्ची ये सब आपके लिए है हमारे पड़ोसी बहुत अच्छे हैं जिन्होंने आपके लिए इतना सब कुछ दिया गुडिया तो वो नई फराक पहन कर बहुत खुस थी वो आते जाते सबी पक्षियों को हैप्पी मकर सकरांती बोल रही थी कालू अंकल हैप्पी मकर सकरांती सैम टुयो गुडिया बेटा सैम टुयो आप हजारो साल जियो खुस रहो हमेशा खुस रहो प्यारे दोस्तों आप सब को हमारे तरफ से मकर सकरांती दिवस की देर सारी सुबकाम नाएं प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें आपका धन्यवाद जंगल में एक विसाल बर्गद का पेड़ था उसी पेड़ के गौशलों को सुरक्षित रखा उसी पेड़ के खोकल में एक भूड़ा गिद भी रहने आ जाता है जब से ये मरा गिद इस खोकल में आया है मेरा तो कहीं भी जानी का मन नहीं करता हां गोरी मुझे भी बहुत डर लगता है लेकिन अब हम क्या करें ऐसे तो नहीं बैठ सकते भोजन तो लाना ही पड़ेगा वरना हमारे छोटे छोटे बच्चे भूख से मर जाएंगे और छोड़के गए तो ये गिद बच्चों को खा जाएगा मैं तो कहती हूँ सहेलियो हमको ये पेड़ ही बदल देना चाहिए अपने घोंसले किसी दोसरे पेड़ पी बनाने चाहिए बूड़ा गिद उनकी सारी बाते सुल रहा था और उन्हें आवाज देकर नीचे बुलाता है देखें पक्षियो आपको मुझसे डरने की कोई जरूरत नहीं मैं बहुत बूड़ा हो चुका हूँ तो आपके बच्चे क्या ही खाऊंगा मुझसे तो ठीक से उड़ा भी नहीं जाता तो आपके बच्चों को कैसे खाऊंगा रानो चुडिया बात तो ये ठीक कहता है बूड़ा गिद जब से आया है इसी खोकल में हैं मैंने तो इसे कहीं उड़ते हुए भी नहीं देखा सभी बक्षी उस बूड़े गिद की बाते मान लेते हैं और भोजन की तलास में चले जाते हैं वो साम को भोजन लेकर घार आते हैं गोरी बहन गिद ने ठीक ही कहा था वो बहुत बूड़ा है वो तो अपने लिए भोजन ढूड़ने भी नहीं जाता हां रानो बुड़ापे में बहुत कमजोर हो गया है विचारा ठीक से अपना पेट भी नहीं भर पाता लूसी बहन मैंने सोचा है हम सब आज से बूड़े गिद के लिए भी थोड़ा थोड़ा भोजन लाया करेंगे ऐसे उसका पेट भी भरता रहेगा हां रानो ये तो आपने बहुत अच्छा सोचा है ऐसे वो बूड़ा गिद भूका भी नहीं मरेगा क्या खाक ठीक सोचा है हम उसे भोजन दें और वो तंद्रूस्त होकर हमारे ही बच्चों को खाएगा ना बाबा ना मैं उसे अपना भोजन नहीं दोंगी उसे ऐसे ही भूका मर जाने दो गोरी हमें हमारे बच्चों की बहुत चिंता है मगर मुझे उस बूड़े गिद पर दिया आती है वो जब से आया है खोकल से कहीं नहीं गया वो भूका है और सबसे बड़ी बात वो हमारे साथ ही रहता है हाँ रानो हम इस गोरी की बात नहीं मानेंगे चलो बूड़े गिद को थोड़ा भोजन दे कर आते हैं फिर रानो लूसी और हरियाली अपने गोसले से थोड़ा थोड़ा भोजन जमा करती हैं और गिद के खोकल में ले जाती हैं आप ये भोजन मेरे लिए लाए हो हाँ बूड़े गिद हम आपको और भूका नहीं देख सकते आप ये भोजन खा लें बूड़ा गिद के दिनों से भूका था वो जट से उनका सारा भोजन खा जाता है आपका बहुत बहुत धन्यवाद मुझे बहुत जोरों की भूक लगी थी बूड़े गिद जी माना की आप बहुत बूड़े हो चुके हो मगर अपने जेने के लिए तो दाना लाही सकते हो बेटा मेरी तबियत के दिनों से खराब है इसलिए पंकों के साथ साथ पेरों ने भी साथ छोड़ दिया जब तक मैं ठीक नहीं होता मैं कहीं नहीं जा सकता बूड़े गिद जी अगर आप हमें अपनी तबियत के बारे में पहले बता देते तो मैं आपके लिए काले फूलों का रस ले आती उसे पीने के बाद आप एकदम स्वस्त हो जाते मुझे लगा नहीं था आप इतने अच्छे और नेक दिल पक्षी होंगे मुझे भोजन खिलाने के लिए धन्यवा फिर वो सारे पक्षी अपने अपने घोंसलों में चले जाते हैं और सो जाते हैं अगली सबा वो फिर से भोजन की खोज में जाते हैं अब तो वो हर रोज बुड़े गिद के लिए दाना लाने लगे थे जिसे खाकर बुड़ा गिद स्वस्त हो जाता है आप सब कितने अच्छे हैं मुझे भोजन भी देते हैं और चोटी चड़िया आपने मुझे दवा भी धी तुमारा एहसान में कभी नहीं भूलूंगा आप हमें सर्मिन दान करें असहाओ की मदद तो हर किसी को करनी चाहिए ऐसे गिद और उन सभी पक्षियों में दोस्ती हो जाती है सभी पक्षी बच्चे गिद को बहुत पसंद करने लगे थे और वो तो गिद के साथ खेला भी करते पूड़े गिद चाचा जी जब सब चले जाते हैं तो हमारा म मन तुमसे ही लगता है अकेले होने का भी डर नहीं लगता हाँ मेरे बच्चो मेरा मन भी आपसे ही लगता है थोड़ा आपके साथ खेल लेता हूं तो साम को नीद भी आ जाती है ऐसे वो सब बच्चे और बोड़ा गिद खेल रही थे उधर गोरी कवी को चिलता हो रही थी जब से वो मरागिद आया है मेरा तो खोजन खोजने में भी मन नहीं लगता कहीं वो मेरे जगू को न खा जाए गोरी आज हम आपको दिखाते हैं चलो अभी घर चलते हैं और छिपकर बुड़े गिद की निगरानी रखेंगे वो हमारे बच्चों को किस नजर ये से देखता है फिर वो सभी पक्षी वापस से अपने जंगल आते हैं और छिपकर देखते हैं बुड़ा गिद बच्चों के साथ खेल रहा था सारे बच्चे भी बहुत खुस थे चिडिया आप सब ठीक कहती हो मुझे इस गिद पर भरोसा कर लेना चाहिए वो अच्छा है गोरी आपको अच्छे बुड़े की पहचान नहीं है बेकार में ही चिंदा करती हो फिर ये सब देखकर वो फिर से भोजन की खोज करने चले जाती हैं दिन ऐसे ही गुजरने लगे थी एक दिन बिल्ली मुसी बुड़े गिद और बच्चों को छुपकर देख रही थी ये पक्षी तो बहुत बेवकूफ लगते हैं आसानी से मेरी बातों में आ जाएंगे और मैं इनसे दोस्ती कर लूँगी एक एक करके सारे बच्चों को खा जाऊंगी ऐसे योजना कर बिल्ली उसी पेड़ के पास आती है और कहने लगती है मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है मैं अकेली हूँ कोई तो मुझसे दोस्ती कर लो मुझे अच्छे बुरे की पहचान है इससे पहले कोई और दोस्ती का हात आगे बढ़ाए मैं ही करूंगी इस बिल्ली से दोस्ती गोरी ऐसे सोचते हुए पेड से नीचे आती है और बिल्ली से दोस्ती कर लेती है उसे ऐसा करते देख सभी पक्षित तुरंत ही नीचे आते हैं गोरी आज ये क्या कर रही हो बिल्ली से दोस्ती ये हमारे बच्चों को खा जाएगी अरे नहीं नहीं चुडिया मैंने मास्क खाना छोड़ दिया है मैं तो गंगा जी भी ना कराई हूँ मैं आपके बच्चों को कैसे खा सकती हूँ ना बाबा ना मैं ये घोरपाप नहीं करसती सुन लिया आप सबने मेरी बिल्ली दोस्त गंगा जी ना कराई है और तुमारा ब बिल्ली से भी दोस्ती कर लेते हैं और भोजन की खोज में चले जाते हैं बिल्ली तो मन ही मन बहुत खुस हो रही थी और बच्चों के साथ खेलने का नाटक करती है तभी आंक बचा कर उन में से एक बच्चे को ले जाकर जाडियों में खा जाती है ये बच्चा कितना चुपके से हड़ी बुड़े गिद के खोकल में छपा देती है अब से हर रोज वो ऐसा ही करने लगी थी वो कैई सारे बच्चों को खा जाती है पक्षियों को बच्चे गायब होने का सक होता है वो दोनों से पूछ ताच करते हैं हमारे कैई पक्षी बच्चे गायब हैं कहती है मैं तो कहती हूँ हमें सभी बच्चों को इनके पास ही छोड़ कर जाना चाहिए वो सेफ रहेंगे किसी चील का भी डर नहीं रहेगा सब बख्षी गोरी की बाते मान लेते हैं और सभी बच्चों को बिल्ली और गिद के पास छोड़ कर जाने लगते हैं मगर बिल्ली के घर में तो कुछ नहीं मिलता है लेकिन बुडे गिद के घर में काफी सारे बच्चों की हड्डिया मिलती हैं मुझे तो इस गिद पे पहले ही विश्वास नहीं था आपने ही मेरी बात ना सुनी अब इस गिद को फासी की सजा दें हाँ गोरी आपने ठीक कहा हमने ही इस पे विश्वास करके बहुत गलत किया मैंने कुछ नहीं किया मुझे नहीं पता ये हड़िया मेरे घर में कहां से आई बुड़े गिद ने ऐसा बोला ही था तभी बिल्ली भी बोल पड़ती है हाँ मैंने भी आज इसके खोकल से चूचू की आवाज सुनी थी मगर मुझे तो विश्वास नहीं था ये नन्ने मुन्ने बच्चे खा सकता है सभी पक्षियों को बिल्ली की बाते ठीक लगती हैं और वो बुड़े गिद को फांसी दे देते हैं और बिल्ली तो साफ बच जाती है बहुत दिन हो गए चड़िया के बच्चे खाते खाते आज तो मैं ये कवे का बच्चा खाऊंगी ऐसे सोच कर बिल्ली गोरी के बेटे को पकड़ कर अपने घर में ले जाती है आज सभी पक्षियों को भोजन जल्द ही मिल गया था तो वो भी अपने घरों को लोट रहे थे और वो जग्गू कवे को गायब देखकर बिल्ली के घर जाते हैं बिल्ली तो जग्गू कवे को खा रही थी सत्या नास हो तेरा, मेरा बच्चा खागी सभी पक्षियों को बहुत गुसा आ रहा था वो बिल्ली को दबोच लेते हैं और चौच मार मार कर उसकी हत्या कर देते हैं दोस्तो इस चालाग बिल्ली की वजह से बिचारे बूडे गिद को अपनी जान गवानी पड़ी मुझे तो इस पे पहले से ही सक था मगर मेरी बात कोई नहीं मानता